Hello everyone, welcome to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और फ्रेंड्स, अभी देखिए सुबह का टाइम है, अर्ली मॉर्निंग का, तो अभी देखिए मैं उठते ही जा रही हूँ और बस अभी मेरी मॉर्निंग की जो शुरुआत है ना वो हो गई है। अच्छा, अभी कितने दिनों से ना व्लॉग आप लोगों को नहीं मिले होंगे। एक्चुअली क्या है ना कि थोड़ा सा बिज़ी हूँ इस वजह से, और शायद ऐसे ही मेरे व्लॉग आए भी या ना आए भी, पता नहीं अब क्या होगा, मुझे भी नहीं पता। बस ये है कि कोशिश तो मैं करती हूँ करने की, पर हो नहीं पाता है, क्योंकि अभी जिस टाइम पर, जिस चीज़ में मैं अभी टाइम मेरा हो रहा है ना, तो उस वजह से ना थोड़ा सा टाइम ना बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, बहुत ज़्यादा टाइम की वो रहती है। लेकिन पूरी कोशिश करती हूँ कि चलो आप लोगों को अच्छे से अच्छा व्लॉग और रूटीन जो है ना शेयर करूँ। पर अब मैंने मतलब है ना, देखिए रूटीन के हिसाब से मैंने आप लोगों को बताया ही था पिछले व्लॉग में, तो उसका एक कमेंट का जो आंसर किया था ना, उसके बारे में थोड़ा सा मैं अभी आप लोगों को बताऊंगी। आप लोग ना वीडियो कंटिन्यू देखिएगा, बस स्किप मत कीजिएगा आप लोग, तो आपको सारी जानकारी इसमें मिल जाएगी। और एक तो क्या होता है ना कि रूटीन के हिसाब से भी ना काफ़ी कमेंट आते हैं कि आप डेली एक सा रूटीन शेयर करते हो, तो मुझे तो खुद नहीं समझ में आता है। मैं बड़ी कंफ्यूज हो जाती हूँ, बड़ी डिस्टर्ब हो जाती हूँ कि जबकि अलग-अलग होता है। मेरे एक चैनल पर मेरा पूरा घर का रूटीन रहता है और इसमें जो रहता है थोड़ा सा मैं अपना जो मतलब अभी जो मेरा जो टास्क चल रहा है, मतलब कि स्टडी वगैरह, उससे रिलेटेड थोड़ा सा रूटीन उसमें इसमें शेयर करती हूँ, थोड़ा सा घर के काम। अब इसके अलावा अदर और क्या, मुझे तो कुछ समझ नहीं आता। अब आप लोग मतलब है ना, कुछ लोगों के इस तरह कमेंट आते हैं और कुछ लोगों को पसंद भी आते हैं। तो देखिए जैसा भी है मेरे घर का काम ही रहता है, घर का जो काम मैं करती हूँ वो आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। कुछ अच्छा भी होता है, बुरा भी होता है, जैसे भी। तो बस वही मेरा नॉर्मली से डेली रूटीन होते हैं। बस ये है कि कुछ अच्छी बातें और आ, मतलब जो होती हैं तो उस हिसाब से मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो चलिए मैं है ना घर का काम कर लेती हूँ फटाफट से। तो यहाँ पर ना देखिए मैं अभी है ना सुबह सुबह ये जो बर्तन रखे थे तो बर्तन मैं जमा देती हूँ। ये तो मेरा रोज़ का काम है डेली का। रात को मैं बर्तन ना धुल के और यहाँ पर रख देती हूँ, जमाती नहीं हूँ, क्योंकि तुरंत धो के और यहाँ पर रखती हूँ तो पानी उनमें रहता है, तो जितना भी पानी रहता है सूख जाता है रात भर में। फिर उसके बाद सुबह उठकर सबसे पहले मैं जो बर्तन की टोकनी है ना उसको खाली करती हूँ। फिर उसके बाद अभी मैं अपने बेटे का टिफ़िन बॉक्स जो है ना वो बनाऊँगी, क्योंकि है ना अभी स्कूल भी जाना है और अभी उठने ही वाला था कार्तिक, लेकिन मैंने उसको उठाया नहीं अभी।
तो बस उसको मैं अभी थोड़ी देर बाद उठाऊँगी। तो अभी से मतलब इतनी जल्दी, मैं जल्दी उठ गई थी तो मैंने सोचा अभी क्यों उठाऊँ, अभी करेगा भी क्या, अभी लगभग एक घंटा था। तो जब उसका टाइम होने को मतलब आधा एक बजता है, आधा घंटा, तब मैं उठाती हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले अपने लिए मैंने गर्म पानी जो है ना वो चढ़ा दिया है। तो गर्म पानी पी लेती हूँ मैं, थोड़ा सा गुनगुना हल्का सा ही, कभी कभी नॉर्मली सा। देखिए मेरा जो पानी का रूटीन है ना वो सेम डेली नहीं रहता है, कभी मैं नॉर्मल भी पी लेती हूँ, कभी गुनगुना पानी पी लेती हूँ, बस ये रहता है। तो जिस टाइम पे जैसा समझ में आता है काम उस हिसाब से मैं जल्दी जल्दी से कर लेती हूँ, क्योंकि सुबह का जो टाइम होता है ना बहुत बिज़ी वाला होता है। बेटों को स्कूल भी टाइम पर भेजना होता है और कुछ अच्छा सा लंच भी बनाना होता है, और मैं उसके लिए हमेशा पूरी कोशिश करती हूँ कोई अच्छा अच्छा सा लंच बनाने की। सच बताऊँ तो आप लोग मेरे ब्लॉग में देखते ही होंगे, बाकी मैं टिफ़िन इतना जल्दी मतलब आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाती हूँ, क्योंकि सुबह का टाइम बहुत जल्दी वाला होता है और मैं अच्छा बनाने की कोशिश करती हूँ, क्योंकि रोज़ रोज़ वो पराठा सब्ज़ी नहीं ले जाता है, तो कुछ नया नया सा मुझे बनाना पड़ता है। तो आज देखिए मैंने बनाया है आ, ये सोया और सोयाबीन और आलू का पुलाव, बहुत बढ़िया वाला पुलाव बना था और अच्छे खिले खिले चावल जो है ना वो बन गए थे। थोड़ा सा मैं इसको फ्लप कर रही हूँ ताकि ये है ना जो चावल है ना अच्छे से हाँ ऊपर नीचे करने से ना थोड़ा सा वो हो जाते हैं। और चावल मैं दिखा रही थी कितने अच्छे से बने हुए हैं। तो अभी मैं फटाफट से टिफ़िन जो है ना वो पैक कर दे रही हूँ। तो पहले इसमें भर दूँगी, उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा साइड में रख दूँगी अभी जब तक वो तैयार हो रहा है, और फिर उसके बाद मैं उसको लगा करके टिफ़िन दे दूँगी। तो बस सिंपल सा आज मैंने ये, और वो इसके साथ कुछ भी नहीं खाता है, बात ये भी रहती है, वरना मैं और भी कुछ रख दूँ जैसे कि रायता वगैरह कुछ भी, पर वो सिंपल पुलाव जैसे कि अगर यही बनाए तो ना वो सिर्फ यही बार खाएगा, इसके साथ वो कुछ भी नहीं लेता है, क्योंकि खाली पुलाव के पुलाव के ला जैसे हम जैसे लोग खाएँ ना तो थोड़ा सा रायता दही वाला कुछ ऐसा मिलना चाहिए ना तो अच्छा लगता है, पर उसको ना <laughs> सिंपल यही अच्छा लगता है, वो कुछ भी नहीं रखवाता है। यहाँ खड़ा रहेगा ना तो सब मतलब मना करवा देता था पहले कि नहीं कुछ नहीं रखना, यही बस चाहिए मुझे बस। तो चलिए मैंने उसका टिफ़िन जो है ना वो पैक कर दिया है, और इसी में से थोड़ा सा मैं नाश्ता मैं भी कर लेती हूँ, थोड़ा सा ही मॉर्निंग का।
अभी बज रहे हैं सुबह के नौ, तो देखिए यहाँ पर मैं बैठी हुई हूँ और आप लोग कह रहे थे ना, एक कमेंट आया था, अच्छा कल जिस कमेंट के बारे में मैंने बात की थी, देखिए मैंने आप लोगों को बताया, मतलब है ना साफ साफ उसमें बोला था, शायद आपने सुने नहीं होंगे जिसने भी ये कमेंट किया कि ऐसा कुछ कमेंट नहीं था जो आप इतना ज़्यादा मतलब उस बारे में बोल रहे हो। मैंने ये कहा था कि मैंने कमेंट पढ़ के डिलीट कर दिया है, क्योंकि मुझे पसंद नहीं था इतना, मतलब ऐसी नेगेटिव वाली बातें और कमेंट जो होते हैं ना वो मैं नहीं रखती अपने पास, उनको मैं डिलीट कर देती हूँ तुरंत के तुरंत। तो उसमें नहीं था, इसीलिए आपको नहीं दिखा तो आपने जज कर लिया कि उसमें किसी ने कुछ नहीं बोला। तो ये मुझे पता है, इसीलिए मैंने उस पर वीडियो बनाया। तो उसमें साफ साफ लिखा था तो साफ साफ लिखा था तो मैंने बताया। तो इसमें मैंने कोई किसी को बुरा नहीं बोला, बस ये है कि मैंने उसका आंसर किया है। किसी को मैं गलत नहीं बोल रही हूँ, बुढ़ापा हो या जवानी हो, उससे मुझे मतलब मैं किसी को जज नहीं कर रही हूँ, मैंने सिर्फ पढ़ाई को लेकर कहा। तो अब आपने शायद कमेंट जाके चेक किया होगा और मुझे पता है कि आप बड़ा इंटरेस्टिंग रखते हैं, मुझे लगता है कि आप मेरे कमेंट्स पढ़ने में। तो चलो अच्छी बात है, कम से कम आपको पता तो है कि हाँ लिखा है कि नहीं। पर अगली बार से मैं डिलीट नहीं करूँगी, आपको दिखा दिया कर हाँ दिखा दिया करूँगी, उसके बाद डिलीट करूँगी, ठीक है। तो चलो हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। और अभी मेरी मॉर्निंग की शुरुआत हो गई है और यहाँ दूसरी चाय बन गई है। ये एक बार मैंने है ना सुबह जो है वो चाय पी ली है अभी हस्बैंड के साथ, तो सुबह आठ बजे, और अभी हस्बैंड चले गए हैं और मैं यहाँ पर अपना ये करने बैठ गई हूँ, क्योंकि हस्बैंड बोल के गए हैं इस, इस टाइम पर है ना, वो बोल के ही जाते हैं कि अपना बैठ जाया करिए, उसके बाद फिर मैं नहीं तो फिर सच में मैं काम में लग जाती हूँ ना, तो फिर मुझे सुनना पड़ता है। तो किसी का एक बार कमेंट था कि आप ना पूरा एक पेज की दो पेज, मुझे इतना आइडिया नहीं है, पर उन्होंने ऐसा कहा था कि लिख के बताना। तो मैं आपको एक क्या, मैं अभी आपको बताती हूँ गिन के एक मिनट है। तो ये देखिए, ये वैसे कल का है, मैं अभी का नहीं बता रही क्योंकि अभी तो मुझे करना है। पहले मैं रीडिंग मतलब थोड़ा सा रीडिंग करूँगी, जो है रिवाइज़ करूँगी, उसके बाद फिर उसके बाद अपने सब्जेक्ट उठाऊँगी, फिर करूँगी। तो ये पूरा कल का है, कल के पेजेस हैं। मैं दिखाती हूँ आपको कितने पेज लिखे मैंने। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। अब ये सात पेज है और अगर इनको अल्टा पल्टी करके गिनेंगे, जैसे कि पेजेस मैंने सात गिने हैं, अगर एक इस तरफ और इस तरफ दो होते हैं तो सात के डबल कर लीजिए, चौदह पेजेस हैं। कल मैं मतलब है ना, कभी कभी हो जाता है ऐसे, कभी नहीं, ज़्यादातर ऐसे ही होता है, बहुत कम ही होता है कि जब मैं बहुत कम लिख पाती हूँ, मुश्किल से दो चार पेज ही। पर कभी कभी ऐसा हो जाता है ना कि मतलब जब मैं बैठ जाती हूँ ना क्लासेस लेने, तो फिर सोचती हूँ कि हाँ जो भी क्लासेस छोटी है ना वो भी कवर कर लेती हूँ। तो इस चक्कर में ना कल कल मैं बिल्कुल नहीं सोई, कल और परसों भी नहीं सोई दोपहर के टाइम में, रात को तो सोई थी पर दोपहर के टाइम में बिल्कुल नहीं सोई हूँ, क्योंकि सो जाती रही मैं कम से कम आधा घंटा पंद्रह मिनट ऐसे लेट जाती थी यहीं के यहीं, क्योंकि नींद आती है ना पढ़ने में, इस वजह से।
तो देखिए, बात लिखने की नहीं है, बात यह है कि हम लिख रहे हैं, कितना लिख रहे हैं, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लिखने को तो बहुत सारा लिख सकते हैं। हमें कितना हमारे माइंड में बैठ रहा है, कितना सेट हो रहा है और कितना हमें चीज़ें याद हो रही हैं, याद रहती हैं, ये ज़्यादा मैटर करता है। लिखने से कोई मतलब नहीं होता है, क्योंकि लिखना क्या है, लिखने को तो हम कॉपी आराम से भर सकते हैं दो तीन दिन में। तो पॉइंट मैन ये रहता है कि हम जो नोट्स बनाते हैं ना, बहुत शॉर्ट्स में बनाने होते हैं हम लोग। मतलब अगर आप लोग भी कर रहे हो तो अगर मैं ना बहुत शॉर्ट्स में बनाती हूँ। पहले मैंने डिटेल में क्लासेस के बना चुकी हूँ, लेकिन जब धीरे धीरे मैं रिवाइज़ करती हूँ ना तो फिर दोबारा से अभी मेरी इतनी कापियाँ भर चुकी हैं ना कि वो मुझे देखने तक का टाइम नहीं उनका, वो रखी ही रह गई। मतलब कम से कम छः सात ठो जो भी हैं, ज़्यादा ही होंगी तो सब रखी हुई हैं। तो इसीलिए जब दोबारा से मैं करती हूँ ना तो अपने फिर मैं लिख लिख लेती हूँ, फिर छोटे शॉर्ट्स कर लेती हूँ। इससे क्या होता है, देखिए एग्ज़ाम के टाइम पर ना हमें चीज़ें है ना जल्दी जल्दी रिवाइज़ करनी पड़ती हैं और इतना सारा हम कर नहीं पाएंगे अगर हम डिटेल में लिखेंगे, क्योंकि एग्ज़ाम के टाइम पे इतना सारा पढ़ने का मौका ही नहीं मिलता। इसीलिए चीज़ें शॉर्ट्स में लिखेंगे ना तो जल्दी जल्दी से पढ़ भी लेंगे और हमें एक दिमाग में मतलब बैठा हुआ होना चाहिए कि हाँ ये ये चीज़ हमने पढ़ी है, इसके बारे में हमें क्या करना है, क्या लिखना है। तो थोड़ा सा मैंने सोचा आप लोगों को बता दूं, इतना ज़्यादा नॉलेज तो नहीं है मुझे, पर I hope कि अगर आप में से कोई कर रहा होगा और आप लोगों को अगर मतलब थोड़ा बहुत आई अच्छा लगा हो तो मुझे भी अच्छा लगेगा। अब इसके बाद और मैं क्या बोलूँ, क्योंकि देखिए मैं खुद अभी मतलब इतनी आ, वो नहीं हूँ एक्टिव थोड़ा सा उस चीज़ों में, तो जितना हो पाता उतना कर लेती हूँ, बस ये है। तो अभी अब आज कितना लिखना है ये मुझे पता है, क्योंकि मेरे कल एक जो है ना।